Hey guys, how are you all? Welcome to my channel. I'm sagrika and I'm back with some new tips and tricks for you. So आज इस वीडियो में मैं बनाने वाली हूँ quick lunch recipes for toddlers. वो है ये Mayonnaise sandwich. तो रिसेंटली इवान ने प्ले स्कूल ज्वाइन किया है और ये मयो सैंडविच उसका फेवरेट है। ये बहुत ही क्विक स्नैक है और बहुत ही हेल्दी स्नैक है बच्चों के लिए। तो पहले हम देख लेंगे सारे इंग्रेडिएंट्स की Mayonnaise sandwich बनाने में आपको क्या क्या यूज़ आएगा। तो इसमें लगेगी आपको ये आटा ब्रेड, ये है होल व्हीट आटा ब्रेड जो कि एक बहुत हेल्दी ऑप्शन है। तो मैं ईवान को हमेशा आटा ब्रेड देना ही प्रेफर करती हूँ, जो कि मैंने नियर बेकरी से ऑर्डर किया है और एकदम फ्रेश ब्रेड है ये। अब हम देखते हैं ये है Mayonnaise. Mayonnaise ये वीबा ब्रांड का है, एगलेस Mayonnaise है और ईवान को इसका टेस्ट अच्छा लगता है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कोई भी Mayonnaise यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही हम अब देखेंगे सारे वेजिटेबल्स। तो सबसे पहले मैंने लिया यहाँ पे कुकुम्बर जो कि बहुत हेल्दी होता है, और साथ ही कैप्सिकम, फिर मैंने लिए ओनियन, फिर मैंने लिया है कैरेट और कैबेज और लेट्यूस, कुछ भी आप यूज़ कर सकते हैं। वेजिटेबल आपकी चॉइस की आप कोई भी डाल सकते हैं इस Mayonnaise sandwich में। और फिर टेस्टिंग इन्हांस करने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है काली मिर्च और नमक। तो ये आप अपने स्वाद अनुसार इसे ऐड करेंगे फिलिंग में। तो आइए जल्दी से क्विकली देखते हैं कैसे बनेगा ये Mayonnaise sandwich. तो पहले मैंने सारी वेजिटेबल्स को बहुत ही ज़्यादा फाइन चॉप कर लिया है। इवान अब टॉडलर है तो वो च्यू कर लेता है वेजिटेबल्स, तो फाइन चॉप मेरे लिए वर्क कर जाता है। अगर आपका बेबी और छोटा है तो आप इसे ग्रेट भी कर सकते हैं। आ, तो ग्रेट करके भी इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। और अगर आप किसी बड़े के लिए बना रहे हैं तो थोड़े से आप इसके पीसेस को और बड़ा भी कर सकते हैं। सो वेजिटेबल चॉप करने के बाद हम ऐड करेंगे इसमें Mayonnaise. सो Mayonnaise मैं यहाँ पर वन स्पून ऐड कर रही हूँ। आप अपने वेजिटेबल की क्वांटिटी के हिसाब से इसमें Mayonnaise ऐड करें कि कैसा टेस्ट आपको पसंद है। तो यहाँ पे वन स्पून Mayonnaise ऐड करने के बाद मैं अच्छी तरह से इसको वेजिटेबल्स में मिक्स कर लूँगी और बहुत ही Tasty फिलिंग रेडी हो जाएगी। तो आप इसको अच्छे से इसको आपको चलाना है अच्छे से ताकि मिक्स हो जाए Mayonnaise और वेजिटेबल्स और एक बहुत ही अच्छा फाइन पेस्ट बन जाए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरी फिलिंग जो है वो रेडी हो गई है। अब मैं इसमें डालूँगी काली मिर्ची और नमक। तो स्वाद अनुसार इसमें मैं डालूँगी सबसे पहले नमक। तो नमक इसमें वेजिटेबल्स काफ़ी सारी हो, किसमें भी नमक नहीं है तो आप इस अकॉर्डिंग नमक डाल लीजिए। तो मैंने यहाँ पे दो चुटकी भर नमक डाला है और साथ ही मैं अब इसमें डालूँगी काली मिर्ची। अगर आपके बच्चे ने मिर्ची खाना स्टार्ट कर दिया है तो आप मिर्ची डालिए, अदरवाइज़ मिर्ची नहीं खाता है तो मिर्ची डालने की ज़रूरत नहीं है। ओके, सो अब मैं काली मिर्ची और नमक को भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी मेरी फिलिंग में। तो ये मेरी फिलिंग बहुत अच्छे से रेडी हो चुकी है। आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा Tasty और डिलीशियस दिख रही है Mayonnaise की फिलिंग। और अब हम लेंगे दो ब्रेड, क्योंकि मैं इसका lunch बना रही हूँ और ये इसका स्नैक टाइप lunch है, तो दो ब्रेड से इजीली ईवान का lunch जो है वो रेडी हो जाएगा।
और इसके जो साइड पार्ट है वो मैं कट कर दूँगी ताकि ईवान को च्यू करने में काफ़ी इजी रहे। अगर आप किसी बड़े बच्चे के लिए बना रहे हो तो आप ये कट करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आटा ब्रेड है तो ज़्यादा अच्छा शेप नहीं आएगा क्योंकि आटा ब्रेड जो है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहती है और बिखरती भी ज़्यादा है। बट स्टिल मैंने मैनेज किया थोड़ा अच्छा शेप लाने के लिए। तो ये हमारी ब्रेड रेडी हो गई है। मैंने साइड पार्ट कट कर दिया और इस तरीके से मैंने इसे ट्रायंगुलर कट कर लिया है। अब मैं इसमें लगाऊँगी हमारी फिलिंग जो कि मैंने रेडी की है। तो ये Mayonnaise वेजिटेबल की फिलिंग जो है इसमें मैं लगा दूँगी ब्रेड पे इस तरीके से। और जो दूसरा ब्रेड है फिर उससे मैं इसको कवर कर लूँगी लाइक अ सैंडविच। सो ये हो गया मयो सैंडविच रेडी। तो आप देख सकते हैं कितना डिलीशियस और क्विक स्नैक है जो आप अपने बच्चों के lunch में इजीली रख सकते हैं और बच्चों को पसंद भी आएगा। साथ ही बहुत हेल्दी ऑप्शन है क्योंकि इसमें है सारी vegetables. So thank you so much for watching this video. I hope आज की ये recipe जो कि lunch recipe है वो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। अगर पसंद आई है तो like, share and subscribe and keep watching my video. Bye, take care, love you all.